फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण नहीं है? ए काल्पनिक दुनिया में रहना, बी जीवन में संतुलन, सी अपनी क्षमताओं एवं सीमाओं का ज्ञान, या डी अवांछित चिंताओं से मुक्ति। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो हमारा आंसर जो होगा वो होगा काल्पनिक दुनिया में रहना। चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है? आधारभूत स्तर या स्मृति स्तर, अवबोध स्तर या चिंतन का स्तर। तो इसका आंसर होगा हमारा आधारभूत स्तर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा काम बाकर मेहदी के सृजनात्मकता परीक्षण से संबंधित नहीं है? ए असाधारण उपयोग संबंधी कार्य, युग्मों के मध्य नवीन संबंधों से संबंधित कार्य, या उत्पाद सुधार संबंधी कार्य, या पूछो एवं अनुमान लगाओ संबंधी कार्य। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो हमारा आंसर होने वाला है डी, यस डी, पूछो एवं अनुमान लगाओ संबंधी कार्य। चलते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन की ओर। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, किशोरों का सामाजिक विकास करने हेतु कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा उपयुक्त है? ए समाजीकरण पर चर्चा, या सामाजिक मूल्यों पर निबंध प्रतियोगिता, या सामूहिक गतिविधियों का आयोजन, या डी सामाजिक संबंधों पर वृत्त चित्र। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो हमारा आंसर डेफिनेटली होने वाला है सामूहिक गतिविधियों का आयोजन। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा ये ये हमारा क्वेश्चन है, संवेग एवं मूल प्रवृत्ति के संदर्भ में कौन सा युग्म सही नहीं है? हमारे पास देखो ऊपर क्या दिया हुआ है, हमारे पास दिया हुआ है संवेग मूल वृत्ति, इसी तरह से ही संवेग और मूल प्रवृत्ति, ठीक है। ए है हमारे पास क्रोध के साथ निवृत्ति, अधिकार के साथ संग्रह, सी आश्चर्य के साथ जिज्ञासा, भय या पलायन। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो आंसर हमारा क्या होने वाला है, क्रोध निवृत्ति। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, त्रितंत्रीय सिद्धांत के अनुसार, त्रितंत्रीय सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का एक प्रकार नहीं है? विश्लेषणात्मक, सृजनात्मक, सैद्धांतिक या व्यवहारिक। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो डेफिनेटली हमारा आंसर होगा सैद्धांतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर डी, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है? ए अर्थहीन विषय वस्तु, बी परिपक्वता की कमी, सी अभिप्रेरणा की कमी या डी सूचनात्मक प्रतिपुष्टि। तो अगर हम इसके आंसर को देखें तो हमारा डेफिनेटली बनने वाला है डी सूचनात्मक प्रतिपुष्टि। क्या? सूचनात्मक प्रतिपुष्टि। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, दैट इज एट्थ क्वेश्चन. Rohit प्रशंसा पाने हेतु दूसरों की सहायता करता है, यह एक उदाहरण है किसका? आंतरिक अभिप्रेरणा का, बाह्य अभिप्रेरणा का या जन्मजात अभिप्रेरणा का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा हमारा बाह्य अभिप्रेरणा का। चलते हैं हमारे नाइन्थ क्वेश्चन की ओर। एक पंद्रह वर्ष के बालक की बुद्धि लब्धि क्या होगी जबकि उसकी मानसिक आयु बारह है? ए एट्टी, नाइन्टी, हंड्रेड या वन टेन। तो अगर हम इस नाइन्थ क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर हमारा होगा ए, मतलब एटी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, हमारा टेंथ क्वेश्चन। जब एक निश्चित संख्या में प्रतिक्रियाओं के बाद ही अधिगमकर्ता को पुनर्बलन प्रदान किया जाता है तो यह किस प्रकार की पुनर्बलन अनुसूची है? निश्चित अनुपात, परिवर्तनशील अनुपात, निश्चित अंतराल या परिवर्तनशील अंतराल। तो अगर हम टेंथ क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो डेफिनेटली हमारा आंसर होगा ए, निश्चित अनुपात। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, दैट इज इलेवेंथ क्वेश्चन. व्यक्तित्व आकलन हेतु प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण किसके द्वारा विकसित किया गया? मरे व मॉर्गन, बेलेक, आइजेंक या आल्पर्ट एंड कैटल। तो अगर हम इलेवेंथ क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो डेफिनेटली हमारा आंसर होगा ए ऑप्शन, यस ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेल्व। स्प्रेंगर का व्यक्तित्व वर्गीकरण व्यक्तित्व आकलन के किस उपागम से संबंधित है? शीलगुण, प्रकार या मूल प्रवृत्ति या मनोविश्लेषण। तो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो हमारा आंसर होगा प्रकार उपागम। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए थर्टीन, विकास जो केंद्र से परिधि की ओर, केंद्र से परिधि की ओर बढ़ता है वो क्या कहलाता है? सिफेलिक कोडल या प्रोक्सिमोडिस्टल या स्प्रिल या वृत्तीय। तो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो हमारा आंसर होगा बी। क्या होगा? बी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
व्यक्तित्व अध्ययन की शील गुण विधि के जनक कौन कहे जाते हैं? आलपोर्ट, वुडवर्थ, मेडुगल या आइजेंक। तो अगर हम फोर्टीन्थ क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो आंसर हमारा क्या है इसका? ऑलपोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन व्यक्तित्व विभिन्नताओं के संदर्भ में सही नहीं है? ए, कोई भी दो व्यक्ति संपूर्णतः समान नहीं हो सकते, या व्यक्तित्व विभिन्नताएं अलग-अलग क्षेत्रों में संबंधित हो सकती हैं, या विभिन्नता विकास के विभिन्न आयामों को प्रभावित करती हैं, या विभिन्नताएं केवल आनुवांशिकता के कारण उत्पन्न होती हैं। तो डेफिनेटली हमारा आंसर ये डी बनेगा। ये जो व्यक्तित्व या पर्सनैलिटी की जो विभिन्नता होती है ना, केवल आनुवांशिकता के कारण ही उत्पन्न होती हैं। क्वेश्चन नंबर 16 की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, एक प्रकार का बुद्धि परीक्षण जिसमें प्रश्नों का कठिनाई स्तर क्रमशः बढ़ता है, प्रश्नों का कठिनाई का जो स्तर होता है क्रमशः बढ़ता है तथा समय कारक गौण होता है, तो वो क्या है? तो शाब्दिक परीक्षण या शक्ति या गति या निष्पादन। तो अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो डेफिनेटली हमारा ये है शक्ति परीक्षण। क्वेश्चन नंबर 17, कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार यह किस स्तर की नैतिकता है जब नैतिकता में सब स्वीकृत नैतिक सिद्धांत सम्मिलित हो जाते हैं? पूर्व रूढ़िगत या रूढ़िगत या उत्तर रूढ़िगत या इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो हमारा बनेगा ये उत्तर रूढ़िगत। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर हमारा 18, निम्नलिखित में से कौन सी अभिवृत्ति मापन की एक प्रत्यक्ष विधि नहीं है? तो इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? साक्षात्कार, प्रक्षेपण, प्रश्नावली या अवलोकन। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो हमारा आंसर बनेगा बी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक शिक्षक के रूप में आप विद्यार्थियों की सृजनात्मकता बोले तो क्रिएटिविटी का विकास करने हेतु निम्नलिखित में से कौन से कार्य नहीं करेंगे? कौन से कार्य नहीं करेंगे क्रिएटिविटी का, क्रिएटिविटी को डेवलप करने के लिए? मतलब पहला है मौलिकता को प्रोत्साहन, दूसरा भय को दूर करना, या प्रतिक्रिया की स्वतंत्रता, या अपसारी चिंतन का परिहार। तो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो हमारा बनेगा डी, अपसारी चिंतन का परिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Piaget के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संज्ञानात्मक संरचना की वह मूलभूत इकाई है जो किसी संज्ञानात्मक व्यवहार के क्रियान्वयन में मदद करती है, वह क्या कहलाती है? सहज प्रवृत्तियां या मूल प्रवृत्तियां, स्कीमा या संरक्षण। तो अगर हम इस आंसर की बात करें तो इस आंसर को हम कह सकते हैं हमारा सी।
करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 21, भूख एवं प्यास किस प्रकार का अभिप्रेरक है? भूख और प्यास किस प्रकार का अभिप्रेरक है? बाह्य, अर्जित, आंतरिक या हमारा ये सामाजिक? तो हमारा आंसर बनेगा ये सी, आंतरिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब एक किशोर अपने माता-पिता पर क्रोध दिखाने में असमर्थ होता है तो वह क्रोध अपने छोटे भाई पर प्रकट कर देता है। यह किस प्रकार की रक्षात्मक युक्ति का उदाहरण है? तो इसमें हम कह सकते हैं दमन, प्रतिगमन, प्रक्षेपण या विस्थापन। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो आंसर हमारा बनेगा डी, विस्थापन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी किशोर अवस्थाओं की एक सामान्य विशेषता नहीं है? यह संधिकरण की अवस्था है या यह वास्तविकता की अवस्था है, यह पहचान की खोज का समय है या यह यौवनारंभ की दहलीज है? इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं बताने जा रहा हूं। इस क्वेश्चन को आप अपने अकॉर्डिंग देखिएगा क्या इसका आंसर हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना मुझे इसका आंसर क्या है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रॉनफेन ब्रेनर के परिसंधारित तंत्र सिद्धांत का भाग नहीं है? माइक्रोसिस्टम, मैक्रोसिस्टम, माइनर सिस्टम या मेसोसिस्टम? यस, इसका आंसर सी या डी में से कोई एक है। तो इसका आंसर भी मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, 50-50 मैंने आपको बोल दिया है, मतलब ए और बी तो पक्का नहीं है, सी या डी में से एक आंसर पक्का है। तो इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर आप जल्दी से मुझे बताने वाले हैं, इसका आंसर क्या है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संप्रेषण कौशलों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सूचना प्राप्त करने हेतु सही है? सुनना और लिखना, बोलना और पढ़ना, सुनना और पढ़ना या बोलना और लिखना। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ए और सी में से एक है, ए और सी में से। अब ए और सी में से क्या आंसर है? यस, अगर आप थोड़ा सा सोचेंगे, वीडियो को पॉज करके एक बार सोचिए, इसका आंसर हमारा बन सकता है सी। यस, सी, सुनना और पढ़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैस्लो के आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार सम्मान की आवश्यकता किस प्रकार की आवश्यकता है? ये क्वेश्चन वो लोगों को भी पता होगा जो कॉमर्स में बिजनेस स्टडी स्टडी करते हैं। 5 लेवल्स आते हैं, अब्राहम मास्लो की थ्योरी है ये। तो हमको इसमें बताना है कि ये जो सम्मान की आवश्यकता है ना, रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट की जो नीड है, ये किस प्रकार की आवश्यकता है?
पर्सनल है, सोशल है, इंटेलेक्चुअल है या संवेगात्मक है, किस प्रकार की है ये? तो इस क्वेश्चन का आंसर भी मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आपको बोल रहा हूँ इसका आंसर बी या सी में से कोई एक है। किसमें से? बी और सी में से। तो इसका जो भी आंसर है आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए, ये हमारी कौन सी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Piaget के नैतिक विकास सिद्धांत के अनुसार किशोरावस्था क्या है? नैतिक वास्तविकता की आवश्यकता है या फिर दबाव की नैतिकता की अवस्था है या प्रायत नैतिकता की अवस्था है या स्वायत्त नैतिकता की आवश्यकता है? तो इसका आंसर डेफिनेटली हमारा क्या बनने वाला है? डी बनने वाला है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 28, एक घोड़े को पानी के पास लाया जा सकता है किंतु पानी के लिए पीन, पानी को पीने के लिए तो बाध्य नहीं कर सकते। मतलब हम घोड़े को पानी के पास तो ला सकते हैं पर हम उसको मजबूर तो नहीं कर सकते ना कि पानी को पिए वो। तो यह कथन थॉर्नडाइक के सीखने के किस नियम की सत्यता प्रकट करता है? तत्परता, अभ्यास, प्रभाव या बहुप्रतिक्रिया का नियम। तो आप अगर इसका आंसर देखेंगे, ध्यान से देखिए, तो हमारा इसका आंसर बनेगा ए, तत्परता का नियम। क्वेश्चन नंबर 29, संवेगात्मक बुद्धि को चार क्षेत्रों में संवेगों के साथ तर्क करने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। संवेग को देखने, इसे विचार में एकीकृत करने, इसे समझने और इसे प्रतिबंधित करने। तो संवेगात्मक बुद्धि की परिभाषा किसने दी है? तो अगर ये क्वेश्चन अगर हम सीधा देखें तो ये आंसर हमको पहले से पता भी है, सबको पता ही होता है, क्योंकि जब भी कोई डेफिनेशन आती है डेफिनेशन सबको पता होती है। तो ये डेफिनेशन गिवन है मेयर एवं पीटर सेलोवे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 30। एक शिक्षण अधिगम वह व्यूह रचना जिसमें विभिन्न योग्यता का स्तर वाले विद्यार्थियों के छोटे समूह किसी विषय की अपनी समझ को बेहतर बनाने के लिए विभिन्न प्रकार की सीखने की गतिविधियों का उपयोग करते हैं। तो ये कौन सा है? बहुसंवेदीय अधिगम है या दल शिक्षण है या सहकारी अधिगम है या अभिक्रमित अधिगम है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा हो सकता है ए और सी में से। तो ए और सी में से देखें तो डेफिनेटली आप वीडियो को पॉज करके सोचिए इसका आंसर क्या हो सकता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए और लास्ट में आप आंसर इसका देख भी सकते हैं। यस, इसका आंसर होगा हमारा सी, सहकारी अधिगम। तो अगर आपको कोई लगता है कि इसमें से कोई भी क्वेश्चन हमारा गलत हुआ है, मैंने कोई आंसर गलत नोट डाउन किया है, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मुझे भी आप करेक्ट कराना चाहें तो करा सकते हैं। तो आपके जितने भी आंसर्स होंगे मैं उन सबको वेलकम करूंगा। तो जो भी क्वेश्चन है, क्वेरीज हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो वीडियोस को अपने फ्रेंड्स तक शेयर जरूर कीजिएगा। कहते हैं ना कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो वीडियोस आगे से आगे शेयर भी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो यहाँ तक की वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।